अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. आज मैं आपको दिखाने जा रही हूँ एक छिपकली, इसको मैं मार दूँगी। बहरहाल <laughs> बात आ गई है Muhabbat Gumshuda Meri की, जो कि बहुत अच्छा ड्रामा जा रहा है, बहुत आउटस्टैंडिंग, मज़ा आ जाता है इसको देखते हुए। थोड़ा सा नटखट और थोड़ी सी शरारत और मार कुटाइयाँ, रोना धोना, सब कुछ इसमें एक साथ आ रहा है। तो ये छिपकली आप मार सकते हैं इससे, ईज़िली मर जाती है। तो आपको जूतों का इस्तेमाल या रैकेट का इस्तेमाल करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, जस्ट एक स्प्रे करें तो ये पटक करके गिर जाती है। मैं आपको दिखाती हूँ कैसे। जैसे कि आप देख सकते हैं कि छिपकली वो है, बस मेरे ऊपर ना आ जाए। ये स्प्रे मैं इस पर करने लगी हूँ, देखो उस तरफ रोका कि नहीं। One two three, one two three, गिर गई, भाग गई। क्या आपने अपनी गुनाहगार आंखों से देखा है कि छिपकली हमारे हाथ से निकल के भाग चुकी है?
Bye bye, tata, good bye, गया।
जी हाँ, फिर आ जाती हूँ उस ड्रामे की तरफ। बहुत मज़े का ड्रामा जा रहा है गाइस, बहुत मज़ा आ जाता है। तो देखिए इसमें क्या होता है। हमारी छिपकली के साथ साथ यहाँ पे ज़ूबिया भी दानियाल भाई से बच जाती है एक झूठा सा बहाना करके।
तुम यहाँ ऊपर क्या कर रही थी?
मैं अपनी चूड़ियां लेने आई थी।
ज़ूबी ने यहाँ पे क्लियर वर्डिंग में कह दिया है कि साइम के और उसके रास्ते कभी अलग नहीं हो सकते, यानी ज़ूबी फुल उसमें इन्वॉल्व हुई भी है और उससे दूर नहीं जाना चाहती, जो कि हमें पता चल गया है ये क्लियरली। ना साइम अलग होना चाहता है, ना ही ज़ूबी अलग होना चाहती है। तो देखते हैं इस लव स्टोरी का क्या बनता है।
तुम्हारे और उसके रास्ते अब अलग हैं। हमारे रास्ते कभी अलग नहीं हो सकते। और
अच्छा।
सबसे बड़ी ये गलती ये थी कि वो खाना लेके गई साइम के लिए और वहाँ पे बैठे हुए दोनों इकट्ठे मिलके खाना खा रहे हैं। पीछे से देख लेती हैं साइम की माँ, जैसे कि आप लोग ऑलरेडी देख चुके हैं। तो देखें, माँ ने देख लिया साइम और ज़ूबी को इकट्ठे खाना खाते हुए, वो भी ऊपर टेरेस पे। तो माँ ने अपने बेटे को ही पिटवाया दानियाल से, उसको कॉल करके।
नहीं मिलना नहीं तो मैं तुम्हें मार दूंगा।
पर मारना शुरू कर दिए दानियाल को। तो पूछना चाहिए था ज़ूबी से कि तुम्हारी चॉइस क्या है बेटा, तुम अभी पढ़ो, उसको समझा सकता था एज अ फ्रेंड, बट यहाँ पे तो मार कुटाइयाँ शुरू कर दी हैं और ज़ूबी के साथ भी। तो इतना तो राइट किसी को नहीं देना चाहिए, स्पेशली कज़न्स को। कज़न्स थोड़ा थोड़ा डिस्टेंस पे ही रहें, तो कज़न्स को इतना सर पे सवार ना करो। हाँ, घर का वो बड़ा बेटा है, लेकिन उसका ये राइट नहीं बनता कि वो ज़ूबिया को मारे या साइम को मारे।
अच्छा।
देखें दानियाल ने क्या हाल किया है ज़ूबिया का।
संभालो अपनी इस बेशरम लड़की को।
अगर इस किस्म का कज़न आपके पास है और आपकी शादी होने वाली है तो माज़रत करके ऐसे कज़न के साथ शादी करने से इनकार कर दें इससे पहले कि आपके सर पे ये अज़ाब नाजिल हो जाए दानियाल के रूप में, क्योंकि इतना बुरा ये रिएक्ट कर रहा है शुरू से, तो ये बाद में क्या हाल करेगा। बेशक ये गैरत की बात है, लेकिन अगर हकीकत में ऐसा कुछ है तो आप अपनी लाइफ ख़ुद सुधार सकते हैं, ऐसे शख्स से बचा सकते हैं जो कि इस किस्म का इसमें दिखाया गया है। क्योंकि किसी बहनोई का राइट नहीं है कि अपनी आ, साली को मारें, ठीक है, या अपनी बेगम से इस तरह से इतना रूडली बिहेव करें। हाँ, अगर सगा भाई है तो तो हम मानें, बट कज़न्स सगे भाई नहीं होते हैं, कज़न्स कज़न्स ही हैं।
समझ रहे हो?
दानियाल प्लीज रुके, प्लीज।
तुम्हें कहा था ना, क्या लगता है वो तुम्हारा जो तुम आधी रात को उसके साथ बालकनी में खड़ी हुई थी?
दानियाल प्लीज, खुदा का वास्ता है।
रुशना ने साइम को बता दिया कि ये सब कुछ तुम्हारी माँ ने किया है, तुम्हारी माँ ने ही बताया दानियाल को कि ज़ूबिया तुमसे टेरेस पे मिल रही है।
तो वो तुम दोनों को डांट लेती, मार भी लेती, लेकिन दानियाल को कॉल ना करती।
जब साइम ने ये बात सुनी कि ये कसूर असल में उसकी माँ का है तो साइम आ जाता है गुस्से में और गुस्से में वो घर छोड़ जाता है, यहाँ तक कि वो अपने बाप से भी बदतमीज़ी कर जाता है। देखें,
मेरी दुश्मन है आप। साहिब, बात किस तरह बात करें तुम? माफी मांगो। माफी ये मांगने की ज़ूबिया से और उसकी फैमिली से भी।
दूसरी तरफ अब ये दिखाया जाएगा कि ज़ूबिया अटेंड करेगी अपनी बहन की शादी और बहुत खुशी के साथ, और यहाँ तक कि साइम को भी बताएगी कि मैं शादी अटेंड कर रही हूँ, ये वो बहुत प्यारी लग रही होती ज़ूबिया। और दानियाल है वो ज़ूबिया से इस कदर नाराज़ है, इस कदर गुस्सा है कि उसको उसके कोई रस्म करना पसंद भी नहीं आ रहा। तो वो यहाँ पे कहेगा बस कर दो रस्म को, बस गुस्सा अपना दिखा के ओ, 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 चला जाएगा।
अम्मी प्लीज बस कर दो, अम्मी बहुत हो गया यार।
ये भी कोई बात हुई भला?
जो शुरू में ही इतनी अक्कड़ दिखा रहा है वो बाद में क्या करेगा। अभी ज़ूबिया को लेके नाराज़ हुआ पड़ा हुआ है, इतना भी क्या हो गया, हर एक अपना राइट है।
गलतफहमी होगी।
मेरी तरफ
ज़ूबिया का टॉपिक लेके दानियाल मुसलसल मुसलसल अपनी नई नवेली दुल्हन को ताने मारे जा रहे हैं। ज़ूबिया की बहन का तो हो गया है बुरा हाल, क्योंकि आते साथ ही ज़ूबिया के सवालात शुरू हो चुके हैं।
कि वो साइम से नहीं मिलेगी तो वो क्यों मिल रही है उससे?
साइम ने अपनी मंगनी की बात की लेकिन उसके घर वाले नहीं माने और साइम घर से नाराज़ होकर चला गया है और काफ़ी रात हो चुकी है, साइम वापस नहीं आया और उसके पेरेंट्स बहुत हो गए हैं परेशान।
वहाँ पे साइम के हो रहे हैं पेरेंट्स परेशान और रो रहे हैं, जो कि मुझे बहुत ज़्यादा दुख हुआ ये सीन देख के। और दूसरी तरफ साइम का दिखाया जा रहा है कि साइम अपने फ्रेंड्स के साथ इंजॉय कर रहा है। ज़रा देखिए कैसे।
तो बहुत ज़्यादा पास जा रहा है। मतलब? I mean, तेरे पास है क्या? तू है कौन? शादी की बात।
ज़ूबिया ने साइम को बहुत समझाने की कोशिश की है कि पहले ही मुझे तुम्हारी वजह से आ, आंटी पसंद नहीं कर रही कि तुम मुझे पसंद करते हो, अब वो मुझे मज़ीद पसंद नहीं करेंगे अगर तुम घर वापस नहीं गए, तुम वापस घर जाओ। उसको समझाती है और देखते हैं।
वो तुम्हारी बात मान जाएंगे।
पेरेंट्स ना बहुत इमोशनल होते हैं, जितनी जल्दी उन्हें गुस्सा आता है ना उतनी जल्दी सरेंडर भी कर लेते हैं।
माँ हो गई अपने बच्चे की मोहब्बत में मजबूर और उसने कहा है कि हम रिश्ता लेने जाएंगे तो वो कैसे मानेंगे, वो तो अपनी बरादरी में करते हैं। तो साइम कहते हैं ये बातें बात की सोचने की, अभी पहले आप रिश्ता लेके तो जाओ, और जहाँ तक मुझे लगता है कि वो अभी इस रिश्ते को नहीं मानेंगे।
लेके जाएंगे वो फौरन कबूल कर लेंगे। तुम्हें पता है वो अपनी बिरादरी से बाहर शादी नहीं करते, और फिर तुम्हारे पास
गुस्सा ठंडा हो गया उसका।
अगली एपिसोड में आपको कुछ ऐसा दिखाया जाएगा।
मुझे वो लड़का यहाँ पे नजर नहीं आना चाहिए।
मुझे ना एक बात समझ में आ गई है कि आप लोग अपनी इकलौती औलाद से जरा भी मोहब्बत नहीं करते। ठीक है।
साइम के दोस्त के अबू ने कहा कि इसे घर में ना रहने दो, इसे यहाँ से घर से निकालो, क्योंकि पहले भी इसने एक दोस्त का सर फाड़ दिया था गुस्से में आके। ये नफ्सियाती तौर पे सही नहीं है, यानी बिल्कुल पागल है ये बंदा, तो इसे निकालो। तो साइम का दोस्त जो है वो उसे एक्सक्यूज़ करेगा और कहेगा कि प्लीज़ तुम यहाँ से जाओ, क्योंकि मेरे अब्बू को पसंद नहीं है कि तुम यहाँ पे मज़ीद ठहरो। तो साइम ये सुन के चला जाएगा और एक पार्क में जाके बेंच पे बैठ जाएगा, जहाँ पे वो ज़ूबिया से सॉरी अपनी मामा से बात करेगा और कहेगा कि आप मुझे घर बुलाना चाहती हैं तो आप उनके घर जाओ। साइम ने फुल ज़िद अपनी पकड़ी हुई है। पहले तो इसकी ज़िद पकड़ना सही हो रहा था क्योंकि इसको एक जगह मिल रही थी रहने की, लेकिन अब इसको कोई जगह नहीं मिल रही रहने को। तो वहाँ पे जाके जब साइम ने कॉल की ज़ूबिया को भी, तो हुआ उसके साथ ये जो है दो लड़के आए जिन्होंने उसका मोबाइल स्नैच करने की कोशिश की और उसका मोबाइल जब स्नैच कर लिया, ज़ूबिया ने ये सब कुछ सुन ली और उसी टाइम फायरिंग हो गई और ज़ूबिया उस टाइम कॉल पे थी और ज़ूबिया भाग के जाएगी साइम के घर और सबको बताएगी कि क्या हुआ वहाँ पे। और यही बतंगड़ अब खड़ा हो जाएगा ज़ूबिया के अपने घर भी। तो काफ़ी हंगामा होने वाला है, देखते रहिए Muhabbat Gumshuda Meri। बहुत मज़े की एपिसोड आने वाली है, इंतज़ार ज़रूर करिएगा। इसी के साथ चलती हूँ, अल्लाह हाफिज़। और हाँ, अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दिएगा। अल्लाह हाफिज़।